नमस्कार दोस्तों, PVRstudy में आपका स्वागत है। Class 9th के NCERT के क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज हम देखेंगे Exercise 2.3। ठीक है, 2.3 एक्सरसाइज देखने से पहले हम देखेंगे शेषफल प्रमेय क्या है। शेषफल प्रमेय को अगर हम आसान भाषा में समझें तो ये इस तरह से होगा। जैसे मान लीजिए पी एक्स कोई एक बहुपद है और क्यू एक्स एक बहुपद है, तो अगर पी एक्स को क्यू एक्स बहुपद से भाग देंगे तो कुछ शेषफल आएगा। वो शेषफल चाहे जीरो होगा चाहे कोई नंबर होगा, तो कोई शेषफल आएगा। तो उसी शेषफल को बिना भाग दिए हम कैसे प्राप्त करते हैं, इसको शेषफल प्रमेय से जानते हैं। तो अगर हम x minus one जिससे भाग देना x minus one, इसको अगर जीरो के इक्वल कर दें तो x इक्वल टू वन आ जाएगा। और इसी x के मान को अगर इस px बहुपद में रखेंगे तो जो हमें वैल्यू प्राप्त होगी वो इसका शेषफल होगा। तो यही शेषफल प्रमेय है। यदि किसी बहुपद में किसी दूसरे बहुपद से भाग दिया जाता है तो उससे कुछ शेषफल प्राप्त होता है। अब बिना भाग दिए शेषफल कैसे निकालते हैं, दूसरे बहुपद को जीरो के बराबर रख देंगे, x की वैल्यू को इसमें पुट करेंगे, जो आंसर आएगा वही हमारा शेषफल होगा। आइए इसको उदाहरण के से देखते हैं कैसे होगा। जैसे x बराबर एक है, इस बहुपद में वन रख दीजिए, पी एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन की power four plus one cube minus two one square plus one और प्लस वन। ठीक है, वन की पावर फोर वन ही रहेगा, ये भी वन ही रहेगा, माइनस टू वन ज़ा टू ही रहेगा और प्लस एक एक दो, माइनस दो प्लस दो और ये एक एक हो जाएगा दो। तो इसका आंसर क्या आया, दो। ये दो है क्या, ये दो शेषफल है। शेषफल किसका शेषफल, यदि इस बहुपद में हम इस बहुपद में हम इससे x माइनस वन से भाग करेंगे तो हमें शेषफल दो आएगा। तो हमें भाग करने की जरूरत नहीं, हम शेषफल प्रमेय का प्रयोग करेंगे और दूसरे बहुपद को जीरो के बराबर रखेंगे और यहाँ से x की वैल्यू वन आ गई। अब वन इस बहुपद में पुट कर देंगे तो हमारे पास जो मान आएगा वही इसका शेषफल हो जाएगा। यही है शेषफल प्रमेय। बिल्कुल आसान भाषा में आपको समझना है, कोई परिभाषा नहीं रटना, आपको समझना है बस शेषफल प्रमेय है। ठीक है, तो चलते हैं आगे बढ़ते हैं। Exercise 2.3 इसी कॉन्सेप्ट्स पे है, तो Exercise 2.3 देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे।
तो ये है Exercise 2.3। इसका पहला क्वेश्चन है x cube plus three x square plus three x plus one को निम्नलिखित से भाग देने पर शेषफल ज्ञात कीजिए। इससे भाग देना है, निम्नलिखित से भाग देने पर शेषफल ज्ञात करना है। ठीक है, जैसे ये एक द्विघात, ये एक बहुपद है, इस बहुपद को पहला इससे, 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 इन पांचों से बारी बारी भाग दे करके हमें बताना है शेषफल कितना आएगा। तो हम भाग नहीं देंगे, हमारे पास है एक तरीका शेषफल प्रमेय का, तो हम इसको शेषफल प्रमेय से निकालेंगे इसका शेषफल। तो अगर लेते हैं x plus one equal to zero, पहला करते हैं x प्लस वन, तो x इक्वल टू वन हो जाएगा। x का मान इसमें रखने पर, x का मान बहुपद में रखने पर, तो क्या हो जाएगा x cube plus three x square plus three x plus one. अब इसमें x की जगह पे वन वन रखते चले जाएंगे, वन का cube plus three into one का square plus three into one plus one. इसका जो मान आएगा वही इसका शेषफल होगा। वन प्लस थ्री प्लस तीन एक कम तीन और प्लस एक, तीन तीन छः एक सात एक आठ, यानी कि इसका शेषफल कितना आएगा। जब हम इस बहुपद को x प्लस वन से भाग करेंगे तो हमारे पास शेषफल कितना आ जाएगा, आठ। यही हमारा आंसर हो गया। हम इसको बिना भाग दिए निकाल सकते हैं, कैसे, शेषफल प्रमेय के द्वारा। ठीक है, तो निम्नलिखित भाग देने लिखा है, निम्नलिखित को भाग देने पर शेषफल ज्ञात कीजिए, तो हमारे पास शेषफल आ गया। हम इसको भाग देकर नहीं देखेंगे, अगर कहेगा कि भाग दे करके बताइए तब हम इसको भाग दे करके शेषफल निकालेंगे। तो इसी तरीके से इसको करेंगे। इसके पांच पार्ट हैं, पांच पार्ट में से हम करेंगे सिर्फ एक और कर लेते हैं, दूसरा कर लेते हैं। चलिए देखते हैं दूसरा। X minus one equal to zero लेंगे, x equal to one by two आ जाएगा। ये है इसका दूसरा पार्ट। अब इसी बहुपद में हम x बराबर एक बटे दो रखेंगे, तो x का cube plus three x square plus three x plus one, चलिए one upon two cube plus three one upon two square plus three into one upon two plus one. ठीक है, वन अपान टू का क्यूब क्या हो जाएगा, इसको तीन बार गुणा करना तो क्या हो जाएगा, दो दूना चार दूना आठ, one upon eight plus three into one upon four plus three into one upon two plus one. ठीक है, ये क्या हो जाएगा, one upon eight plus three upon four plus तीन कम तीन बटे दो प्लस एक। अब इसको ये है क्या, ये आपका फ्रैक्शन बन गया, फ्रैक्शन का जोड़। तो भिन्नों का जोड़ अगर आपको नहीं आता है तो आप PVRstudy ऐप। चलिए देखते हैं, इसका हर बराबर करिए, हर को लासा ले लेंगे, आठ आएगा, आठ एक कम आठ, एक, चार दूना आठ, दो से ऊपर गुणा, तीन दूनी छः, दो चौका आठ, चार से ऊपर गुणा, चार तीन बारह, धन इसके नीचे एक है, एक अट्ठम आठ, आठ से ऊपर गुणा आठ हो जाएगा। ये हो जाएगा इसका जोड़। अब इसको ऐड कर लेंगे, बारह आठ बीस, बीस छः छब्बीस, एक सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन अपान एट। तो इसका जो भाग देने पर x माइनस टू से भाग देने पर जो शेषफल आएगा वो कितना आएगा, ट्वेंटी सेवन अपान एट। ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आइए देख लेते हैं, तीसरे में केवल यक्स लिखा है, नहीं तो आप कहेंगे कि ये कैसे केवल यक्स ही है इसमें, तो ये बहुत ही सिंपल है। तीसरा कैसे देखेंगे, x है, x इक्वल टू जीरो ले लेंगे, तो x जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ जीरो रख देंगे। ये देखिए जीरो का क्यूब, जीरो का cube plus three into zero square, ऐसे करते चले जाएंगे। तो फाइनली ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, जीरो जीरो जीरो, ये तीनों जीरो हो जाएगा, प्लस वन, प्लस वन यही बचेगा। तो इसका जो शेषफल आएगा वो क्या हो जाएगा, वन आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसके बाद fourth question x plus pi है, फिफ्थ है फाइव प्लस टू एक्स। तो इन दोनों में से कोई एक हम बताएंगे, जैसे मान लेते हैं चौथा बता देते हैं, पांचवा होमवर्क। चलिए देखते हैं चौथा। चौथे में x प्लस पाई से भाग देना है, तो हम शेषफल प्रमेय के अनुसार क्या ले लेंगे, x plus pi equal to zero, तो x इक्वल टू क्या आ जाएगा, माइनस पाई। अब जहाँ जहाँ हमें x रहेगा वहाँ वहाँ माइनस पाई रख देंगे, तो हमारा तो हमारा ये बहुपद क्या था, x cube plus three x square plus three x plus one. तो जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ माइनस पाई रख देंगे, माइनस पाई का cube plus three minus pi का square plus three into minus pi plus one. ये माइनस पाई का क्यूब हो जाएगा, माइनस पाई का cube plus three pi square, जब minus pi minus pi multiply करेंगे तो प्लस हो जाएगा, ठीक है, plus three into pi plus minus minus pi हो जाएगा, थ्री पाई प्लस वन। तो ये जो शेषफल आएगा आपका पाई का cube minus pi cube plus three pi square plus three pi plus one, यही आपका क्या आ जाएगा शेषफल, ठीक है। तो ये, ये यहाँ पे माइनस होगा, माइनस थ्री पाई, क्योंकि ये माइनस थ्री भी माइनस, तो माइनस पाई का cube plus three pi square minus three pi plus one, ये आपका क्या हो गया आंसर हो गया, यही आपका शेषफल हो जाएगा। चलिए एक और बचा है तो इसको भी देख ही लेते हैं, नहीं तो आप कहेंगे छोड़ देते हैं सर। तो ये फिफ्थ वाला हो गया फाइव प्लस टू एक्स, ठीक है। तो ये इसको भी शेषफल प्रमेय लगाएंगे, five plus two x equal to zero के बराबर करेंगे, एक्स बराबर क्या आ जाएगा, इधर आके माइनस फाइव और अपान ये टू, माइनस फाइव अपान टू। तो हमें जहाँ जहाँ एक्स दिखेगा वहाँ वहाँ हम माइनस फाइव अपान टू रख देंगे। चलिए देखते हैं, x cube minus five upon two का cube plus three into minus five upon two square plus three into minus five upon two plus one. अब इसको सॉल्व कर लेंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। तो पाँच का क्यूब एक सौ पच्चीस और तीन बार घात है तो माइनस एक सौ पच्चीस। अगर घात सम रहेगी तो अंदर माइनस जो है वो प्लस हो जाता है और विषम रहती है तो माइनस ही रहता है, क्योंकि माइनस माइनस का गुणा प्लस होता है, ठीक है। तो अपान एट प्लस थ्री इंटू ये माइनस पच्चीस, पचम पच्चीस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो twenty five upon four plus ये इसमें गुणा पाँच तीन पंद्रह माइनस पंद्रह बटे दो धन एक, तो ये माइनस एक सौ पच्चीस बटे एट धन ये पच्चीस या पचहत्तर बटे चार और ये धन माइनस हो जाएगा, minus fifteen upon two plus one, ठीक है। अब इसको एलसीएम लेकर के जैसे ऊपर एक क्वेश्चन किए थे वैसे ही एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे। नीचे आ जाएगा एट एलसीएम, ये माइनस एक सौ पच्चीस प्लस फोर टू जा एट, टू बार गया तो पचहत्तर दूना डेढ़ सौ प्लस माइनस है तो माइनस लगाएंगे, माइनस दो चौके आठ, चार बार गया पंद्रह चौके साठ प्लस एक है आठ बार गया आठ। अब इन सबको ऐड कर लेंगे, यही हमारा आंसर हो गया। माइनस माइनस वाला माइनस में ऐड होगा, प्लस वाला प्लस में, तो एक सौ पच्चीस में साठ ऐड होगा तो कितना हो जाएगा एक सौ पचहत्तर माइनस एक सौ पचहत्तर, साठ पचासी माइनस एक सौ पचासी, एक साठ में ये ऐड होगा तो क्या हो जाएगा माइनस एक सौ पचासी, और डेढ़ सौ में आठ ऐड होगा तो क्या हो जाएगा one fifty eight upon eight. ठीक है, बस अब इसको इसमें से माइनस कर लेंगे, ये माइनस है ये प्लस, दोनों क्या हो जाएगा घट जाएगा। तो पंद्रह में से आठ गया सात और बचा सात में से पाँच गया दो, तो minus twenty seven upon eight, minus twenty seven upon eight आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, इसका शेषफल हो जाएगा minus twenty seven upon eight. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए देखते हैं, ये है question number two, x cube minus a x square plus six x minus a को एक्स माइनस ए से भाग देने पर शेषफल ज्ञात कीजिए। तो हम इसको भी किससे करेंगे, शेषफल प्रमेय से ही करेंगे। तो x माइनस ए बराबर जीरो ले लेंगे, x बराबर a आ जाएगा। जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ a का मान रख देंगे। A का क्यूब प्लस माइनस है minus a into a square plus six into a minus a. ठीक है, a का cube minus a into a square क्या हो जाएगा, a का क्यूब ये भी हो जाएगा a cube plus six into a, six a हो जाएगा और माइनस ए। ठीक है, plus a cube minus a cube cancel हो गया, प्लस सिक्स ए में से ए के माइनस हो जाएगा, कितना बचेगा फाइव ए। तो फाइव ए आपका आंसर हो गया, यही आपका शेषफल हो गया। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टू में जब x माइनस ए से इसमें भाग करेंगे तो हमें फाइव ए प्राप्त होगा। अगर हम अगर हम इसी को x माइनस ए से भाग करेंगे किसको, x cube minus a x square plus six x और माइनस ए में, तो हमें जो लास्ट में शेषफल आएगा वो फाइव ए आएगा। अभी हम आगे भाग करना भी बताएंगे कि इन सब का भाग कैसे किया जाएगा, आपके चैप्टर में है तो सिलेबस में जो भी है हम सब बताएंगे। चलिए देखते हैं आगे question number three. Question number three में क्या है कि जांच कीजिए कि क्वेश्चन लिख देते हैं पहले तो बताते हैं। तो ये है क्वेश्चन नंबर थ्री, जांच कीजिए कि seven seven plus three x, three x का क्यूब प्लस सेवन एक्स का एक गुणनखंड है या नहीं। मतलब ये बहुपद है और आपको देखना है कि ये इसका गुणनखंड है कि नहीं है। तो गुणनखंड है या नहीं है, इसका कॉन्सेप्ट ये है कि अगर हम शेषफल प्रमेय लगाएंगे तो जब इसमें शेषफल प्रमेय लगाएंगे तो seven seven plus three x को बराबर करेंगे जीरो के, अब इसके बाद जो x का मान आएगा इसमें रखेंगे, रखने के बाद हमें कुछ शेषफल प्राप्त होगा। अगर शेषफल जीरो आ गया तो ये इसका एक गुणनखंड होगा, अगर जीरो नहीं आएगा तो गुणनखंड नहीं होगा। तो आइए देखते हैं। तो थ्री एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, minus seven x equal to minus seven upon three, minus seven upon three. अब इसी एक्स का मान इसमें रख देंगे, थ्री इंटू एक्स की आप क्या रखेंगे, minus seven upon three x का cube minus plus seven into minus seven upon three, ठीक है। चलिए तो थ्री इंटू सात सत्ता उनचास सत्ती तीन सौ तैंतालीस, थ्री फोर थ्री अपान तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस धन सात सत्ता माइनस उनचास बटे तीन। अब ये माइनस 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 प्लस क्या हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, तो ये इससे कट जाएगा तीन नौ सत्ताईस, three four three upon nine minus forty nine upon three. अब इसको सरल कर लेंगे, हल कर लेंगे। एलसीएम क्या आएगा, नाइन। अगर आपको हल करना नहीं आता है तो PVRstudy का जीरो लेवल मैथ जरूर देखिए, वहाँ पर आपको अच्छे से समझाया गया है। नाइन वन जा nine, one three four three minus three three जा नाइन, तीन बार गया तीन से ऊपर गुणा तीन नौ सत्ताईस के साथ हासिल दो, तीन चौक बारह, तेरह चौदह, वन फोर्टी सेवन। अब इसमें से माइनस हो जाएगा तो तेरह, तेरह में से सात गया छः, बचा थ्री, इधर से एक बचा ये भी तेरह, तेरह में से चार गया, तेरह में से चार गया नौ, तेरह में से चार गया नौ, यहाँ क्या बचा है दो, दो में से एक गया एक, one ninety six upon nine. तो क्या रहा one ninety six upon nine. तो अब ये इसका शेषफल होगा कि नहीं होगा, नहीं होगा। क्यों नहीं, नहीं ये इसका एक गुणनखंड नहीं है। क्यों, क्योंकि शेषफल शून्य नहीं है। क्यों, क्योंकि, क्योंकि शेषफल शून्य नहीं है। अगर शेषफल शून्य आ जाता तो ये इसका एक गुणनखंड होता, ये इसका एक गुणनखंड होता अगर शेषफल शून्य होता तो। शेषफल शून्य नहीं है तो ये इसका गुणनखंड नहीं है। तो दोस्तों ये Exercise 2.3 कंप्लीट होती है। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। PVRstudy चैनल को सब्सक्राइब करिए और PVRstudy ऐप को डाउनलोड कीजिए फुल सिलेबस के लिए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।